नमस्कार दोस्तू डियर मैत्समेटिसें अपलोग्वो भात में आज आड़ बताऊंगा दर्पन के बारे में तह belongsवे कालास के लिए ने लिए आड परकास का प्रावरतन क्या होता है तो सब से पहले जानते हैं कि प्रकास कुन के बराबर होगा तथा आपतित किरन आने वाला किरन तथा पिर्वष्ट किरन में रिफलेक्शन दे तथा आपतन मिंडूपर ढला गया अभिंङना तीनो एक ही सम्तल न होंगे तो अब जानते हैं ढर पन के बारे मिरें तो देहिए दर पन जुह एक ऐसा परकासिय युक्ति है जो परकास के प्रावरतन के सिधान पे काम करता है तो यहां देखिए दर्पन या आईना एक परकासिय युक्ति है जो परकास के प्रावरतन के सिधान पे काम करता है आगे देखिए किसी कांच के टुक्रे को यदि उसके किसी एक भाग को किसी क तो यहां देखिए प्रावलिय दर्पन कैसा होता है तो परावरतन के चप्टर में मुक्षिता दो परकार के दर्पन का यूज किया गया है एक में समतल दरपन और दो नुबर में गोली दरपन तो हम पूरे सिलिवस में समतल दरपन और गोली दरपन के बारे में ही बात करेंगे प्रावली दरपर आपके सिलिवस में नहीं है तो हम इसको यहीं रखते हैं तो चलिए अब आगा बढ़ते हैं तो आए जानते हैं दरप बहुत छोटा दिखाए परेगा और अबतल दर्पन में आपको बस्तु की आकर्ति के अप्यक्षा बहुत ज्यादा बड़ा दिखाए परेगा तो इसलिए प्राहे जो है अपनी छवी को देखने के लिए हम समतल दर्पन का अपयोग करते हैं अब दोन देखिए गारियों के पीछे से आरही दूसरी गारी को देखनी के लिए उत्तल दर्पन का अपयोग की जाता है कि यह दूर से गारी आ रही है तो इसका आक कि दोके जुआ को उंज़ा अगरा कि से अगर dona कों पयोग करते पता ही नहीं चलेगा गारी उस से आ रहे या इस से आ रही है तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं परकासी यंत्रो जैसे दूर दर्सी या सुक्ष दर्सी के दूर दर्सी अगर अगर कोई बस्तु बहुत दूर है तो हम वहाँ पर दरपन का वियोग करके उसको देख सकते हैं आपर वह बस्तु बहुत चोटा है तो हम दर्सी की क्यों के देख सकते हैं जात नमर में देखिए परकास के एक बंदू पर केंद्रित करने के लिए परकास के एक बिंदु पर केंदेटे 2020 के लिए भी हम धरपन का इफयोग करते हैं के लिए इतना ही नैच्छल स्थनल आपको 11पन के बारे में और उसके पहरोम के बारे में इस वीडियो अगर आप इस तरह का वीडियो लाता रहता हूं धन्यवाद